हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे aciloc 300 टैबलेट के बारे में। ये टैबलेट पेट में एसिड की क्वांटिटी को कम करती है और हार्टबर्न, इंडाइजेशन और अदर एसिड से रिलेटेड प्रॉब्लम के इलाज में हेल्प करती है। ये पेट के अल्सर और रिफ्लक्स डिजीज के इलाज में भी हेल्पफुल है। आइए जानते हैं गैस्ट्रोसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज के इलाज में कैसे काम करती है। जीईआरडी में पेट का एसिड वापस एसोफेगस में आ जाता है। ये टैबलेट एसिड की क्वांटिटी को कम करती है और हार्टबर्न से राहत देती है। इसे डॉक्टर के एडवाइस के अकॉर्डिंग ही लें। अब बात करते हैं कि पेप्टिक अल्सर के इलाज में कैसे काम करती है। पेप्टिक अल्सर एनएसएआईडीज या फिर हेलिकोबैक्टर पाइलोरी के रीजन से होते हैं। ये टैबलेट एसिड को कम करके अल्सर को ठीक करने में हेल्प करती है और उसे नुकसान पहुंचाने से बचाती है। इसे प्रिस्क्राइब डोसेज के अकॉर्डिंग ही लें, भले ही सिम्टम्स ठीक हो जाएं। अब बात करते हैं इसे कैसे यूज करना चाहिए। इस मेडिसिन को खाने के साथ लें। ये नॉर्मली कुछ ही घंटों में असर दिखाती है, लेकिन अल्सर की रोकथाम के लिए इसे लंबे टाइम तक लिया जा सकता है और डॉक्टर के एडवाइस को फॉलो करें और स्पाइसी या फिर फैटी फूड से बचें। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट में हेडेक, कॉन्स्टिपेशन, ग्रोसीनेस और डायरिया शामिल है। अगर ये सिम्टम्स बढ़ जाएं या लंबे टाइम तक बने रहे हैं तो डॉक्टर से कांटेक्ट करें। किडनी या लीवर की प्रॉब्लम के बारे में डॉक्टर को बताएं। यह मेडिसिन प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान सेफ मानी जाती है, लेकिन डॉक्टर से एडवाइस लें और अल्कोहल से बचें क्योंकि यह एसिड को बढ़ा सकता है। अगर बात करें इसकी प्राइस की तो बीस टैबलेट की एक स्ट्रिप आपको पचास रुपए के आसपास में मिलेगा। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोग को वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.